भारत में सोने के आभूशन का महत्व सबसे ज़्यादा होता है। जानते हैं कि भारती महिलाओं के पास कितना सोना है। आज हम आपको इसके बाले में बताएंगे। तो पहले बात करें भारत में सोने की। तो भारत में सोना बाकी कई देशों की तुलना में अधिक पहना जाता है। महिलाओं से लेकर पुर्शों तक सोना पहनने का क्रेज रहता है महिलाएं तो खास कर सोना का ही आभूशन पहनना पसंद करती है भारत के कई राजियों में धार्मिक आयोजनों में भी महिलाएं सोने के आभूशन ही पहनती है अब बात करें कि महिलाओं के पास सोना कितना है World Gold Council की एक रिपोर्ट के मुताबिक भारतिय महिलाओं के पास लगबग 24,000 टन सोना है इस सोने को दुनिया का सबसे बड़ा सोने का खजाना माना जा सकता है WGC की रिपोर्ट में ये भी बताया गया है कि भारतिय महिलाओं दुनिया में कुल सोने के भंडार का 11% के रूप में पहनती है बता दें कि भारतिय महिलाओं जितना सोना पहनती है वो दुनिया के टॉप 5 देशों में कुल सोने के भंडार से भी ज्यादा है चलिए बात करते हैं कि किस राज्य में महिलाएं सबसे ज्यादा सोना पहनती हैं तो बता दें कि भारत में महिलाओं द्वारा सोने का इस्तमाल दक्षिन भारत में सबसे ज्यादा होता है दक्षिन भारत में देश में मौझूद कुल सोने का 40% सोना है तो वहीं सिर्फ तमिल्नाडों राज्ये में 2800 फीजदी सोना है आसान भाशा में पताएं तो भारत के इन राज्यों में महिलाओं के पास सोने के आभूशन सबसे ज्यादा है अब आखिर में बात करते हैं कि किस देश के पास कितना सोना है बात करें अमेरिका की तो अमियरिका के पास कुल सोना आठ हजार टन तो वहीं जर्मनी के पास 3,300 टन सोना है इसके अलावा इटली के पास 2,445 टन, फ्रांस के पास 24.000 टन और रूस के पास 1,900 टन सोना है गौर्टलब है कि भारत ने वित वर्ष 2023 और 2024 में ब्रिटेन में रखे अपने 100 टन सोने को घरेलू तिजोरियों में पहुचाया है ये 1991 के बाद सोने का सबसे बड़ा स्थान्तरण हुआ है बता दें के वर्ष 1991 में विदेशी मुझरा संकट से निपटने के लिए सोने के बड़े हिस्से को गिलवी रखने के लिए भारती तिजोरियों से बहार निकाला गया था भारती महिलाओं को सोने का अभूशुन सबसे अधिक पसंद होता है